BHU BSc nursing, B pharma, BPT और बीओटी, जिसके रिगार्डिंग ऑलरेडी मैंने एक वीडियो डाला था उसे counselling सीट वर्सेस रैंक को समझाने के लिए। तो वहाँ मैंने क्लोजिंग रैंक दिखाई थी। तो नई एक cut off लिस्ट जारी की है जिसमें उनने अपनी तरफ से cut off दिया है। ये ऑफिशियल cut off है, ये क्लोजिंग cut off आप मान सकते हैं कि ये क्लोजिंग cut off है, इस रैंक तक ही हो सकता है। इसमें नंबर्स दिए हैं, इस नंबर के अकॉर्डिंग ही आपको कॉलेज अलॉट होगा। दूसरी चीज़, बीपीटी में एक सीट रखी गई है जो जनरल से ली जाएगी और वो सीट फिजिकली हैंडीकैप यानी दिव्यांगजन बच्चों को दी जाएगी। BSc nursing को छोड़कर बी फार्मा, आयुर्वेदिक, बीओटी और बीपीटी, इन तीनों में ही जो फीस है वो पचास हज़ार रुपये पर एनम रखी गई है, plus university fees. University fees university के अकॉर्डिंग ली जाएगी। BHU एक सेंट्रल गवर्नमेंट यूनिवर्सिटी है, तो सेंट्रल गवर्नमेंट यूनिवर्सिटी में जो फीस बैचलर डिग्री डिग्री के लिए निर्धारित की गई है वही फीस पड़ेगी, यानी बी फार्मा, आयुर्वेदिक, बीओटी और बीपीटी में पचास हज़ार रुपये per annum plus university fees आपको देनी पड़ेगी। तो अब बात कर लेते हैं यहाँ cut off की। तो BSc nursing में अगर मिनिमम नंबर 57 है तभी सिलेक्शन हो सकता है और वो कैटेगरी में होगा, यानी एसटी कैटेगरी में अगर मिनिमम नंबर सत्तावन है तभी आपका एडमिशन हो सकता है। तो ये cut off लिस्ट है जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहाँ से आप डाउनलोड कर लीजिएगा। जो मैंने इससे पहले वीडियो डाला था वहाँ जो मैंने cut off बताई थी वो क्लोजिंग cut off थी, वो क्लोजिंग cut off थी। अब ये मान के चलिए इससे नम, इसके नीचे नंबर तक नहीं हो सकता है, क्योंकि BSc nursing, BSc nursing में सीटें कोई नहीं छोड़ेगा। बी फार्मा, आयुर्वेदिक, बीओटी और बीपीटी में सीटें छोड़ सकते हैं, क्योंकि यहाँ पे फ़ीस जो है बहुत महंगी हो जा रही है। हॉस्टल को लेके कई लोगों ने सवाल पूछा था कि हॉस्टल में जो रूल होंगे वो अस्सी बीस का रूल है, अस्सी बीस का रूल हॉस्टल अलॉट होगा वो अस्सी बीस के रूल के अकॉर्डिंग अलॉट होगा। तो ये अस्सी बीस वाला रूल आपको खुद ही यूनिवर्सिटी की वेबसाइट से चेक करना पड़ेगा या यूनिवर्सिटी फ़ोन करके एक बार कंफर्म करना होगा। एक क्वेश्चन और आया था कि मैंने ई डब्ल्यू एस से फॉर्म भर दिया है मगर मैंने मेरे पास ई डब्ल्यू एस सर्टिफिकेट नहीं है, तो आपको ई डब्ल्यू एस सर्टिफिकेट वहाँ पे दिखाना पड़ेगा कि counselling के टाइम जो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा वहाँ ई डब्ल्यू एस बताना पड़ेगा। एक और क्वेश्चन आया था कि ई डब्ल्यू एस सर्टिफिकेट है मगर ई डब्ल्यू एस फॉर्म में नहीं भरा है, तब भी नहीं हो पाएगा। इसके लिए आपको यूनिवर्सिटी counselling से एक दिन पहले जाना पड़ेगा, एक दिसंबर को। वहाँ पे आपको counselling रिगार्डिंग जो वहाँ पे रजिस्ट्रार बैठते हैं उनसे बात करनी पड़ेगी, क्योंकि ई डब्ल्यू एस की रैंकिंग अलग ही बनती है। ई डब्ल्यू एस की ranking general O B C S C S T के साथ नहीं बनाई जाती है, उसकी रैंकिंग अलग ही बनाई जाती है, उसकी सीट अलग है। इस वजह से आपको एक दिन पहले जाके यूनिवर्सिटी में बात करनी पड़ेगी, अदरवाइज़ आपका counselling में आप अपेयर होंगे तो आपको जनरल में ही चुना जाएगा।